नमस्कार मैं आसे इस पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षपलस में तो ITI से रिलेटेड जो आपके टेकनीशियन आरार भी टेकनीशियन की वेकेंसी आने वाली है मतब सौट नोटिस तो पहले ही जारी कर दिया गया था डीटेल नोटिफिकेशन आपके नोटारी को पब्लिस कर दी जाएगी तो उसमें कौन-कौन से अभ्यारती जो है इलिजिबल है क्या डिगरी और डिप्लोमा वाले भी इलिजिबल है टेक्निशियन के लिए ये सब ही पूरा डिटेल में आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा लाश तक बने रहिएगा और पूरी एलिजिबल्टी आपको क्लियर हो जाएगी कि आई टी आई के कौन-कौन से ट्रेड किस-किस पद के लिए फॉर्म डाल सकते हैं पूरा आज यहाँ पर क्रिस्टर क्लियर हो जाएगा तो जो बच्चे चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को जादे से जादे सेयर करें तो अगर आप ELP की या Technician की तैयारी करना चाते हैं तो जाहिर सी बात है CBT-1 और CBT-2 आपके सेम होता है इसका तो आप परिक्षा प्लस अप्लिकेशन इंस्टॉल कर लिए या live.parikshapplus.org आप open करिए वहाँ से आप जाएंगे तो RRB की कोर्स में आपको दो कोर्से चलना है ये एक हमारा चला है ELP plus Technician मात्र 499 में आपको पूरा CBT-1 और CBT-2 दोनों की preparation कराई जाएगी और बाकी बच्चे जो अगर ITI नहीं किये हुए हैं आप non-technical हो और preparation करना चाते हो जो NTPC आने वाली है उसकी तो आप NTPC के कोर्से भी enroll हो सकते हैं दोनों कोर्से से आपके parallel चल रहे हैं तो चलिए आप बात करते हैं कि क्या रहेगी आपकी eligibility criteria कौन कौन से trade किस किस के form भर सकते हैं उससे पहले आपको जानना होगा कि आप medically fit हैं कि नहीं सबसे जरूरी होता है क्योंकि यहां पर आपके हर एक trade के लिए हर एक आपके profile के लिए जो आपकी job profile होने वाली है उसके लिए आपको एक आख का जो criteria होता है medical standard होता है वो मांगता है तो इसमें से आपका technician के लिए देखे यह तो आपको नहीं चाहिए यह तो उनके लिए A1 जो ALP वाले होते हैं तो यह तो आपका लिए नहीं लेकिन B1, B2, C1 यह आपको technician के लिए चाहिए ही चाहिए यह ध्यान रखिएगा तो यहां से आपको B1, B2, C1 में एक रियायत दी गई है simple जी बात है कि आपका अगर चस्मा भी लगाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है आप इस form को fill कर सकते हैं लेकिन कुछ case में आपको color blindness नहीं होना चाहिए जैसे जो B1 है आपका अगर आपके आखों का label मतलब B1 एक extender दिय आगे RRB के द्वारा तो यहां पर B1 में आपका बोला गया जो distance vision आपका 6 by 9 या 6 by 12 मलब दूरी 6 by 9 जो alphabet पढ़ाते हैं तो उसमें lining होती है 6 by 9 मेन आख जो आपकी exam exact सही होती हो 6 by 6 पे होती है तो अगर आप चस्मा या बिना चस्मे के 6 by 9 और 6 by 12 है आपकी आख तो आप eligible हो B1 जहां जहां आपको मांगेगा साथ ही साथ आपका जो power का lens होना चाहिए वो 4 director से जादे नहीं होना चाहिए near vision 0.6.6 आपका with और without glass है आप eligible हो लेकिन ये आपको पास करना पड़ेगा color vision, binocular vision, night vision और mesophic vision का जो test है मलब color vision आपके पास नहीं होना चाहिए B2 में क्या है अगर 6.9 और 6.12 है आपका with और without glass power of lens not to exit 4D मतलब आपका 4D से जादे पावर नहीं होना चाहिए बाकि आप यहां पर बोला है कि आपको binocular vision आप पास किये हो close work is required must pass test of binocular color vision रहेगा तो चल सकता है क्योंकि यहां पर detail color vision का नहीं दिया लेकिन जहां पर B1 मांगा है वहां color vision भी पास करना पड़ेगा आपको और रहा C1, C1 देखिए कहां पर यहां आपका 6.12 या 6.18 है तो without glass भी आप चल सकते हैं और इस पर भी कोई भी अलग से टेस्ट पास करने के लिए नहीं बोला है बाइनो कुलर इनके लिए यहां पर नहीं बोला है हाँ आप laser मत कराईएगा क्योंकि यहां पर B1 और B2 के लिए आपका laser नहीं चलेगा यह ध्यान रखिएगा ठीक है कि अपना correction कराने के लिए आप maximum medical standard इसमें B1, C1 है, B2 कहीं कहीं है यह ध्यान रखिएगा तो चसमा वाले एकदम eligible हो बेफिकर रही है आप निश्चिन तोर पे आप eligible है ठीक है जिसका 4D से power जादे नहीं है आप अपना चेक करा लिएगा टेकनिकल ग्रेट थार्ड ब्लैक स्मित एक पोस्ट होती है यह प आप एलिजबल हो इसमें अब कहोगे सर क्या इसमें डिप्लोमा और बीटेक वाले भी एलिजबल है नहीं डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए यहां पर कोई नहीं दिया गया जैसे एलपी में एक नोट करके दिया गया था एक इलिजबल्टी अलग से दिगई थी यहां नहीं दिया गया है तो यह ध्यान रखेगा आप एलिजबल नहीं हो यहां पर आपको टेकनिशियन ग्रेट थार्ड ब्लैक स्मित वाक्स ओप वाक्स ओप में हमेशा जिसका भी स्टेंडर मांगा है मगल आखों का मांगा है मतलब कोई भी जादे जाक्स नहीं होगी आप चल सकते हैं चसमा के साथ ठीक है तो यहां पर भी आपको एक बोला है कि आप मतलब 10 के बाद अगर आपने किया है किस ट्रेड में जो उपर ट्रेड दिया गया है तो आप होगे अगर आपको कारपेंटर में बनना है तो उसके लिए आपका क्या होना चाहिए ट्रेड आपका ट्रेड होना चाहिए कारपेंटर परनीचर और कैबिनिट में कर ठीक है इसी में अगर अपने अगर एपरेंटिस किया है या आईडिया किया है तो आप यह भर सकते हो य इसके लिए चाहिए, अगला हमारा जो है वो post क्या है इसमें कई सारे पोस्ट आते हैं वैगन के लिए आपका पूछे तो इसके लिए आपका किया है trade में तो आप भी भर सकते हैं उसके बाद से grade third armature और coil winder आते हैं तो coil winder के लिए देखो यहां पर B2 आपका क्या मांगा है आखो का जाच मांगा है इसमें भी आपका क्या होना चाहिए trade आपका winder armature से होना चाहिए तभी आप form को भर सकते हैं यह ध्यान रखिएगा अगला जो हमारा है वो technician grade third book binder का है इसमें आपका क्या होना चाहिए कि आपका trade book binder का ही है तो आप form को भर सकते हैं और अगर apprentice आपने उसी trade में किया है तब आप form को भर सकते हैं ठीक है इसका भी B2 आपका क्या है medical standard technician grade third bridge यह bridge वाला क्या है यह आपके welder हो आपने अगर किया है fitter से आपने किया है ठीक है तो आप इस form को भर सकते हैं या आपका apprentice भी उसी trade में है तभी आप इस form को भर सकते हैं इस trade को choose कर सकते हैं खुल मिला के तो आई देखते रहेगा fitter वारे किसके किसके लिए eligible हैं ठीक है जितने भी जगां पर fitter लिखा है carpenter लिखा है वो कहां कहां आप किस-किस पद को आप भर सकते हो तो वह पद ठिक लगाने के लिए आपके लिए सही रहेगा अब देखो यहां पर crane driver आ गया crane driver के लिए आपका क्या चाहिए material handing trade चाहिए हना उसके वासे आपका motor vehicle चाहिए कम operator चाहिए यहां पर तो वह सी trade के हो तो आप crane driver का form फिल कर मतर्द train driver का जो technician होंगे उनके के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं उसके बाद से technician ग्रेट था डीजल electrical इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए या तो आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के हों mechanic auto electrical and electronics के हैं वायर में से किये हैं यह electronics mechanics mechanics से किये हैं यह mechanic power electronics से किये हैं इन टिक करना चाहते हैं तो आप यह भी दोनों आपके मलब यह दोनों पोस्ट के लिए eligibility सेम है इन दोनों पोस्ट के लिए eligibility technician ग्रेट था डीजल electrical ancillary और mechanical इन सब ही के लिए आपके क्या है यह जो आपके दिया गया है education qualification आपका सेम है उसके पासे डीजल mechanical हना mechanical के लिए आपका डीजल mechanical के लिए आप देखो सेम चीज़ है mechanical डीजर या फिटर फिटर वाले यहां भी आए अगर आपका ट्रेड फिटर रहना तो बहुत जगां आप बहुत सारे पद आप अप्लाई कर सकते हैं ठीक है अब उसके बास रिपेर एंड मेंटेनेंस है mechanic automobile advanced diesel engine से आपने किया है mechanic motor vehicle से किया है या tractor mechanic से किया है या welder से किया है या painter से किया है मतलब इस पद के लिए आपके painter, welder, fitter, mechanic diesel ये सब ही आपके apply कर सकते हैं technician diesel mechanical के लिए ठीक है और यहाँ आंसिलरी के लिए यहाँ पर आपके सेम चीज़ दोनों पद के लिए आप apply कर सकते हो जिनके पास ये trade है ठीक इसके बाद से आपका आता है electrical वाला technician great thought electrical इसके लिए भी आपका क्या क्या trade होना चाहिए या wireman का है electronics mechanic है या mechanic power electronics है या mechanic mechatronics है तो अगर आपने इन trade से आपने किया है तो आप technician great thought electrical बन सकते हैं ये ध्यान लखिएगा तो ये trade कहां कहां आ रहा है आप देख लिजेगा कि आपका trade का है और ये किसमे किसमे पूछा हुआ है ठीक है उसको उसको आप टिक लगा दीजिएगा अब यहाँ पर देखो electrical power वाला ये और उसके ब एक ही आहारता चाहिए वो क्या चाहिए वायरमेन या इलेक्ट्रीशियन या मैकेनिक एच्टी या ल्टी क्यूपमेंट केबल जॉइंटिंग या electronics मैकेनिक अगर आपके पास इन trade से आईटी आई है तो आप फॉर्म को फिल पोस्ट को आप डाल सकते हैं ये ध्यान हाँ कई सारे हैं मतलब इसी आहारता पे इसी आहारता पे इलेक्ट्रीशियन या वायरमेन या मैकेनिक एच्टी या ल्टी कुपमेंट का जो ट्रेड है आपका अगर आपने उसमें आई टी आई किया है तो आप बहुत सारे पद जैसे टेक्निशियन ग्रेट फॉर्ट इल अलग-अलग पद के लिए आप एलिसबन हैं सबके अलग-अलग पोश्ट आते हैं यह ध्यान रखिएगा अब उसके बाँ से ग्रेट थाड इलेक्रिकल्क टी य्यारस के लिए ठी यहां पर एक चीज़ और जुड़ गया कारपेंटर भी है पेंटर जनरल है वेल्डर हो तभी आप इसके लिए आप अपलाई इस पद के लिए कर सकते हैं ठीक है ऐसे ही ग्रेट फिटर के लिए आप फिटर का टेक्निशन है तो आपको लिए वहाँ पर क्या चाहिए फिटर ह चाहिए और कोई चाहिए तो इसमें और उक्याम करेंगे गालगा छिससका फिटर होगा वहाँ टेक्निशन फिटर बन सकता है ठीक है इसी का वॉक साप हो टेखनिशियन तो इसमें फिटर भी चलेगा कारपेंटर भी चलेगा फॉर्निचर और फायदा फायदा है फिटर वाले मैक्सिमम जगह आप देख रहे हो कि आप आपका पद मांगा गया है अब यहां ग्राइंडर में आपका ट्रेड ऑफ मैकनिस्ट ग्राइंडर यहां एक ह क्लिए अगला है हमारा इसमें देखो अगर आपका जिसे मैकनिस्त है तो वाले में suited using reliability आपकी रहेगी एक के लिए आपटो का standard B2 होगा और बाकी नों के लिए आपको का standard C1 होगा Wharksop वाले में maximum standard C1 होता है जैद्यान रखिएगा अब great मैंस का मैंस का अगर बोला तो इसके लिए आपको क्या हो देखो फीटर इसमें भी आ गया वेल्डर भी आ गया मैकनिस्ट मेकनिस्ट ग्राइंडर भी आ गया तो यह आप से यहाँ पर मिल राइट राले आते हैं तो यह आपके C1 इसमें चाहिए आखो का standard इसके लिए आपको क्या चाहिए कम से कम आप mechanic machine tools maintenance, mechanic advanced machine tool maintenance में अगर आपने diploma किया है, मतलब ITI किया है तो वो आप चलेगा, mill right maintenance, mechanic, mechanic machine tools maintenance इन सभी trade में अगर आपने किया है, तो आप mill right का form भर सकते हैं मतलब पद को भर सकते हैं, यह ध्यान रखेगा, उसके बाद से third वाला है यहाँ पर technician grade third, motor vehicle driver come mechanic, ठीक है तो इसके लिए भी आपका क्या होना चाहिए, mechanic motor vehicle, driver come fitter, driver come mechanic इन सब में आपका trade है, तो इस पद को आप भर सकते हो और इसके साथ-साथ, आपसे एक चीज और मांगा है, suda possess a valid driving license for driving light duty and heavy duty vehicle light duty और heavy duty vehicle का license आपके पास होना चाहिए, यह जरूरी है इसके लिए उसके बाद से multi skill fitter, आपका अगर technician बनना है इसमें, तो इस पद के लिए आपके पास सेम चीज fitter चाहिए, welder, mechanist होगा और उसके बाद से आपका बाकी उसी में apprentice अगर आप इसी trade में किये हैं, तो आप eligible होंगे इसके बाद आपका हम आते हैं, तो बहुत सारे पद निकलते हैं, आप ध्यान रखिएगा इसमें आपका painter आ गया, तो painter के लिए आखों का किसी किसी में B1 मांगता है, किसी किसी में C1 मांगता है, department में depend करता है तो उसके लिए आपका painter general आपने trade से किया है, domestic painter किया है, industrial painter किया है, या इसी trade में आपने apprentice किया है, तो आप eligible होगे, apprentice वाले और ITI वाले यही तो eligible हैं, बाकी और कोई निक, उसके बाद से permanent way का एक पद आता है technician का, इसमें आपका fitter, welder, mechanist, grinder ये सब ही आपके eligible हैं, तो fitter वा हैं, उनके लिए बहुत सारे पद होते हैं, आप डाल सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, इसके बाद से आपका plumber and pipe fitter आते हैं, तो यहाँ पर देखो, pipe fitter, plumbering आपने trade से किया है, तभी आप डाल सकते हो, उसके बाद से आपका pump operator आता है technician, तो उसके लिए आपका trade pump operator, कम mechanic, या utility operator अगर आपका trade है, तो आप भर सकते हैं, इस पद को डाल सकते हैं, अपने preference में ये ध्यान रखिएगा, इसके बाद से आपका air conditioning वाला जो आ जाता है, अगर आप इनमें से कोई भी trade आपने किया है ITI में, या apprentice किया है, तो आप इस वाले पद को डाल सकते हैं, ठीक है, ऐसे ही आपका remote control TRD आता है, इसमें आपका क्या होना चाहिए, कि आपका electrician या wireman का होना चाहिए, mechanic HD, LTE equipment, cable jointing या electronics mechanic के आप trade से किये हो, तो आप इस पद प हाना, rigor वाले में, आप क्या होना चाहिए, आपका rigor या fitter से होना चाहिए, आपका trade ITI, या आप उसी से related apprenticeship किये हैं, तो आप भर सकते हो, तो जहां जहां अलग मांग रहा है, वहां पर उसी, देखो, fitter, fitter maximum पद पे मांगा है, ये ध्यान रखिएगा, उसके बाद से आपका technician grade thought S&T, इसके लिए आपका electrician और wireman को ही मांगा है, इस वाले पद के लिए S&T के लिए, lineman के लिए, B1 standard आपका आखो का होना चाहिए, और technician seat metal worker के लिए C1 आखोना चाहिए, आपका standard होना चाहिए, और इसके लिए trade आपका seat metal worker का होना चाहिए, ठीक है, तभी आप इस पद को आप तिक लगा सकते हैं, अगर आपके पास है, अब यहाँ पर technician grade third seal के लिए, आपका fitter या welder का trade होगा, तो आप इस वाले पद को choose कर सकते हैं, अब एक और जरूरी information, बिना ITI किये भी आप technician बन सकते हैं, बिना ITI किये भी technician बन सकते हैं, दो पदों के लिए, पहला पद है, technician grade third signal, बिना ITI के, इसमें अगर आपका trade है, electrician, electronics, mechanic और वायर में, तब तो भरी सकते हैं, आप ITI किये हैं, और apprentice किये हैं, इसके साथ अगर आपने 10 plus 2, ठीके, दूसरा condition पहला, तो आपका यह condition, दूसरा आपने 10 plus 2, physics and math से, मतलब PCM वाले जो बच्चे हैं, वो इस पद क भर सकते हैं, यह ध्यान रखिएगा, आप सभी, ठीके, अब आते हैं हम लोग अगले पे, यहां पर एक पद और है, आपका technical grade third telecommunication, इसमें आपका पहला बोला है, कि आपका यह होना चाहिए, और आपका यह तो यह होना चाहिए, ठीके, मतलब इनके इनके बीच में, देख है, electrician, electronics, mechanics, या वायर्मेंस से, तब आप form को fill कर सकते हैं, या आप 10 plus 2 physics math से हैं, तब आप इस trade के लिए, telecommunication के लिए form को, मतलब पद को आप इसको चूज कर सकते हैं, मतलब इसमें ITI आपको जरूरी नहीं है, यह ध्यान रखिएगा, उसके बासे आपका है track machine, इसमें आप आपको क्या क्या चाहिए, electrician, electronics, mechanic, mechatronics, mechanic, diesel, mechanic, motor vehicle, welder, mechanist, यह सभी trade से किये हैं, तो track machine का आप पद चूज कर सकते हैं, form में, उसके बासे आपके हैं, trimmer का है, ठीक है, इसके लिए आपको क्या चाहिए, trailer, general में चाहिए, ठीक है, उसके बाद आपका, आपने, अप हो, अप holster, या matriculation, SLC, plus course, complete act के साथ, अगर आपने apprentice किया है, उपर के जितने trade दिये गया है, तब आप form को fill, मतलब इस पद को भर सकते हो, और turner के लिए, turner के लिए, आपका trade turner होना चाहिए, या उसी में आपने apprentice किया है, turner में, तब आप इसको भर सकते है तो turner के कई सारे हैं, अलग-अलग department में, अलग-अलग पद हैं, अलग-अलग medical standard इसका माना जाता है, ये ध्यान नकिये, एक है आपका welder, welder का अलग से आता है, उसके लिए welder, welder gas and electric, gas cutter, structural welder, welder pipe, welder TIG और MIG से आपका trade है, ITI का, तब आप इसको भर सकते हैं, या apprentice किये है तो इतने सारे आपके technician के पद होंगे, ठीक है, तो आप ऐसा नहीं कि एक पद पर भरिएगा, जहां जहां आपका trade मांगा है, वहां वहां उसे आप choose करने के लिए आएगा, तो choose कर लिजेगा, otherwise जैसे ही आप अपनी eligibility डालेंगे, तो आपका result बनेगा, तो उसी के coding बनेगा कि आप कहां-कहां fit हो रहे हैं, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा, क्योंकि एक medical standard भी है, तो जाहिर सी बात है, उसी के coding आपको मिलेगा, तो इतने पदों पर आपके हो सकता है, तो इन में से कुछ पद हो भी सकते हैं, कुछ पद नहीं भी हो सकते हैं, यह आपके इतने पद ह होते हैं, अगर सभी पर कुछ न कुछ आएगा, तो जाहिर सी बात है, क्योंकि वेकेंसी हर बार की मनलब जो पहले इससे पिछले आया था, उससे तो कमी है, तो जाहिर सी बात है कि यहां पर किसी किसी में हो सकता है, ना मिले आपको, लेकिन रहेगा सभी के लिए, जितने आपके समस्याओं का समधान किया जाए, तो चलिए इसी के साथ, मैं आप सभी से विदा लेता हूं, मस्त रहिए, स्वस्त रहिए